दोस्तों, soldering iron ki bit खराब हो जाने पर उसे आप आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं। काफ़ी लोग इसे रिप्लेस करने के बजाय नया soldering iron परचेज कर लेते हैं, बट आप आसानी से इसमें इस बिट को चेंज करके, यानी कि नई बिट को चेंज करके इसे सस्ते में बना सकते हैं। इसकी बिट आसानी से मिल जाती है, पंद्रह से बीस रुपए की ये बिट आती है और ये पैंतीस वाट में है। अगर आपके पास पच्चीस वाट या फिर साठ वाट का भी है, उनमें भी बिट आती है, उनको भी आप रिप्लेस कर सकते हैं। यानी कि बीस रुपए में आप soldering iron बना सकते हैं। और बिट ही नहीं बल्कि इसमें जो एलिमेंट लगता है वो खराब होने पर भी उसे आप आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं। उसका भी प्राइस दस या पंद्रह रुपए में आता है, यानी कि इसके अंदर जो सामान यूज हुआ है तीस रुपए का सामान यूज हुआ है, बाकी ये इसकी जो बॉडी है वही है। इसकी बॉडी कभी खराब नहीं होती। हाँ, ये जंग वगैरह लग जाता है, बट आप इसको रेगमाल की मदद से क्लीन कर सकते हैं। बट आज की वीडियो में हम इसकी बिट को चेंज करेंगे। अब यहाँ पर स्क्रू लगा हुआ है, काफी बार इसमें जंग लग जाता है, बट आप इसको इस तरीके से खोल सकते हैं, आसानी से खुल जाता है। अगर जंग लगा हो तो इस तरीके से आप खोल सकते हैं। आप इसमें चाहे तो ये नट बोल्ट को भी चेंज कर सकते हैं, बट इसमें सही है, थोड़ा सा ये गर्म होने की वजह से ऐसा हुआ है, बट हम इसे आसानी से चेंज करेंगे। अब यहाँ पर जो बिट आती है, ये जो एलिमेंट के जस्ट बीच में इस तरीके से फंसी हुई रहती है, आपको मैं दिखाना चाहूँगा, इस तरीके से फंसी हुई रहती है। इसको आप इस तरीके से खींचिए और अलग कर लीजिए। अब इसमें हम नई बिट चढ़ाएंगे। बहुत ही सिंपल ट्रिक है। यहाँ पर इस तरीके से आपने जो पत्ती दी है इसके जस्ट बीच में इस तरीके से फंसाना है और यहाँ पर वैसे फंसाकर आपने स्क्रू को लगा लेना है। देखिए, एक मिनट से भी कम समय में इसकी बिट को हमने चेंज कर लिया है। अब यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस स्क्रू जैसे हमने हटाया था वैसे ही लगा लेना है। ये देखिए, तो फाइनली इसकी बिट आसानी से लग चुकी है, बहुत ही कम समय में। देखिए, इस तरीके से आप इसको एडजस्ट करके लगा लीजिएगा। अब यहाँ पर हम स्क्रू जैसे हमने खोला था वैसे इसको हम कस लेते हैं। नई बिट है, थोड़ा सा गैप ज़्यादा रह गया इस पे, लेकिन कसते कसते आप इसको इसकी एक्चुअल पोजीशन में ले आइएगा। तो चलिए हम, हम इसको कसते हैं। देखिए, बहुत ही आसान तरीके से हमने इसकी बिट को चेंज कर लिया है। अब आप इसको पहले की तरह आसानी से यूज कर सकते हैं। बाकी एलिमेंट चेंज करने का वीडियो मैंने ऑलरेडी बना लिया है, उसे आप देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा या फिर एंड में प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आप लाइक नहीं करते, आपके लिए छोटी मोटी जानकारियां और हमेशा अच्छी अच्छी जानकारी मैं शेयर करता हूं, तो लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। Thank you so much.